आज की इस मज़ेदार रेसिपी का टाइटल यहाँ पे मैंने दिया है Rainy Day Comfort Food. मतलब कि बारिश के समय में अगर इतना मज़ेदार और चटपटा सा स्नैक्स मिल जाए तो बहुत ही मज़ा आ जाता है। आज की हमारी रेसिपी का नाम है Ulta Pulta burger without bun, जो कि खाने में बहुत ज़्यादा tasty लगता है।
हेलो my lovely friend, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार रेसिपी को, जो कि बहुत सिंपल है बनाना और बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाती है। और नाम आपने इसका सुना ही है, बहुत इंटरेस्टिंग है। तो जैसा इसका नाम इंटरेस्टिंग है वैसा ही ये खाने में भी है, बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनके तैयार होता है और इसको बनाना बहुत सिंपल है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस आसान सी रेसिपी को।
तो Ulta Pulta burger without bun बनाने के लिए हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं ब्रेड। मतलब कि हम यहाँ पे बन नहीं यूज़ करेंगे, बन की जगह हम यूज़ करेंगे ब्रेड से। और ब्रेड से हम इस तरीके का बना देंगे ना कि ये बहुत सुंदर लगेगा देखने में, पूरा burger के जैसे लगता है और खाने में तो लाजवाब लगता ही है। तो इस तरीके से हमें किसी भी कटोरी से इस तरीके से शेप में इसे कट कर लेना है। एंड you know friends कि इसका Ulta Pulta burger नाम क्यों है, तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। आपको अभी मैं ये भी बताऊंगी कि इसका नाम Ulta Pulta burger क्यों है। तो यहाँ पे इस तरीके से स्लाइसिस में हमने कट कर लिया है, गोल स्लाइसिस में। तो अब हमको जितनी बनानी है हम उस तरीके से कट कर लेंगे। आपको जितनी भी बनानी हो आप उतनी ब्रेड लेके उसके अनुसार आप बना लीजिएगा। तो यहाँ पे अब जो एक्स्ट्रा पार्ट है, एक्स्ट्रा पार्ट को भी हम यहाँ पे वेस्ट नहीं होने देंगे। अब इसको हम मिक्सी जार में लेंगे और मिक्सी जार में लेके इसको हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे। तो दो से तीन बारी पल्स मोड पे आप इसे चला लीजिएगा तो ये जो हमारी है ब्रेड क्रम्स बनके तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे सारी हमने ब्रेड की जो एक्स्ट्रा पार्ट थे वो ऐड करके और फिर हमने इस तरीके से दो से तीन बारी पल्स मोड पे चला के हमने ब्रेड क्रम्स तैयार कर लिए हैं। तो अब हम यहाँ पे लेंगे एक स्लाइस और उस पर स्प्रेड करेंगे एक चम्मच के बराबर पिज़्ज़ा सॉस। इस तरीके से हमें डाल लेना है और चम्मच की मदद से इस तरीके से चारों तरफ फैला देना है। और हम यहाँ पे बना रहे हैं चीज़ी चीज़ी Ulta Pulta burger. तो यहाँ पे हम डाल देंगे चीज़। तो चीज़ को मैंने यहाँ पे ग्रेट करके एक प्लेट में रख लिया था। तो ये मोज़रेला चीज़ है, तो यहाँ पे मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब दूसरा पार्ट लेंगे और दूसरे पार्ट पे भी हम इस तरीके से एक चम्मच के बराबर पिज़्ज़ा सॉस स्प्रेड कर देंगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप टमाटो सॉस का यूज़ कर सकते हैं और अगर आप बड़ों के लिए बना रहे हैं तो इस तरीके से आप यहाँ पे पिज़्ज़ा सॉस का या पिज़्ज़ा सॉस ना हो तो शेज़वान सॉस का भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरीके से हमने इसको स्प्रेड कर दिया है और इस तरीके से अब हम जितने हमें बनाने हैं इस तरीके से हम बना के रख लेंगे। तो यहाँ पे मैंने आपको और दिखा दिया, इस तरीके से मैंने हमको जितने बनाने थे उतने मैंने बना के तैयार कर लिए हैं। और इसका एक और प्लस पॉइंट है कि आप इसे बना के रख सकते हैं और जब आपको खाना है तब आप इसको फ्राई कीजिए और बना के खा लीजिए। तो अब हम स्टफिंग तैयार करते हैं पेटीज़ की। तो यहाँ पे हम लेंगे आलू। तो मैंने आलू को मैश कर रखा है, तो आप अच्छे से इसे मैश कर लीजिएगा आलू को। और फिर यहाँ पे हम ऐड करेंगे प्याज। तो एक प्याज मैंने इसमें ऐड करी है, लहसुन, मिर्ची को मैंने दरदरा कूट के यहाँ पे यूज़ किया है, शिमला मिर्च बारीक कटी हुई मैंने यहाँ पे यूज़ की है। और यहाँ हम डालेंगे कॉर्न। तो कॉर्न को मैंने मिक्सी जार में एक से दो बारी पल्स मोड पे दरदरा पीस लिया था। तो इस तरीके से मैंने इसमें कॉर्न ऐड कर दी है और बारीक कटा हुआ धनिया इसमें ऐड कर देंगे। और अब इसमें हम डालेंगे अपने कुछ मसाले। तो सबसे पहले डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक। तो ये हमने स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। और इसमें ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स और साथ में ही इसके ऐड करेंगे हम ऑर्गेनो लीव्स। और इसके साथ मैं ऐड कर रही हूँ पुदीना पत्ती। बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है तो पुदीना पत्ती आराम से ग्रोसरी शॉप में मिल जाता है, तो आप ज़रूर इसमें ऐड कीजिए। काली मिर्च का पाउडर डाला है, जीरा पाउडर डाला है, अमचूर पाउडर डाला है और डाला है लास्ट में चाट मसाला। ये सब डाल के अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके फिर हम इसमें ऐड करेंगे, यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से थोड़ा पहले मिक्स कर लिया है। अब इसमें ऐड कर दिया है ब्रेड क्रम्स जो हमने बना के रखे थे। तो यहाँ पे आप ब्रेड क्रम्स डाल के भी इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके का जो हमारा टेक्सचर है पेटीज़ का होना चाहिए, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो अब हमने ये बना के तैयार कर लिया। आगे का प्रोसेस करते हैं। तो एक बॉल लेंगे और बॉल में ऐड करेंगे तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर और दो चम्मच मैदा। तो यहाँ पे मैंने तीन चम्मच ये कॉर्नफ्लावर लिए हैं और आगे मैंने दो चम्मच लिए हैं इसमें मैदा। तो आप अपनी क्वांटिटी के अनुसार मैदा और जो कॉर्नफ्लावर है वो ले लीजिएगा। आप कम बना रहे हैं, ज़्यादा बना रहे हैं तो एक चम्मच दो चम्मच आगे पीछे आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब इसमें मैंने डाल दिया है चिली फ्लेक्स और साथ में ही डाल दिया ऑरिगेनो। और इसमें अब हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक, बिल्कुल थोड़ा सा डालेंगे और फिर पानी डाल के इसे एक स्लरी बना के तैयार कर लेंगे।
तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे कंटिन्यूसली इस तरीके से चला के हमें एक स्लैरी बना के तैयार कर लेनी है। तो इस तरीके का होना चाहिए कंसिस्टेंसी। तो अब यहाँ पे हमारी स्लैरी भी बन के तैयार हो चुकी है। तो हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो इस तरीके से हाथ पे आप लेंगे आलू की पेटी, इस तरीके से पेटीज बना लेंगे। तो अब इसका Ulta pulta burger क्यों है? क्योंकि इसमें आलू की जो स्टफिंग होती है वो बाहर होती है और ब्रेड जो होता है वो अंदर होता है, इसलिए इसका नाम जो है Ulta pulta burger है। तो नाउ अब आप देखेंगे कि ये बिल्कुल burger के जैसा लगेगा और बहुत ब्यूटीफुल लगता है और खाने में तो बहुत ज़्यादा tasty लगता ही है, जैसा कि मैंने आपको शुरू से बताया है। तो यहाँ पे आप, आप देख सकते हैं कि कितना सुंदर लग रहा है देखने में। तो लग रहा है ना पूरा burger के जैसे। तो अब इस तरीके से आप बना लीजिए, जितने भी आपको बनाने हैं इस तरीके से बना के तैयार कर लीजिए। और अब इसको हम स्लैरी में डिप करेंगे। और यहाँ पे मैंने ब्रेड क्रम्स बना लिए थे, बहुत ईजी है इसे बनाना। तो आप एक कढ़ाई में इसको ले लीजिए और तीन से चार मिनट के लिए ना जो हमारा ब्रेड क्रम्स है तो उसको भूज लीजिए। तो यहाँ पे आपका ब्रेड क्रम्स बन के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे गैस पे हमने पैन चढ़ा दिया था और उसमें ऑयल हमने डाल दिया था, जो कि बहुत अच्छा गर्म हो चुका था। तो यहाँ पे जो गैस फ्लेम रखना है हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे रखना है। तो यहाँ पे अब हम इसको ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से एक तरफ से पकने देंगे और ऊपर से इस तरीके से आप तेल डाल दीजिए ताकि ऊपर से भी अच्छा सा ये जो है कलर भी आ जाए और अच्छे से ये सिक जाए। तो अब इसे हम आधे से एक मिनट के बाद इसे हम पलटेंगे। हमको जल्दबाजी नहीं करनी है, नहीं तो नीचे से चिपक जाएगा और आपका जो स्टफिंग है वो वेस्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें आराम से इसे इस प्रोसेस को करना है और आराम से इसे पलटना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे कितना प्यारा कलर आ चुका है ऊपर से गोल्डन ब्राउन वन साइड से। तो दूसरी साइड से भी इसी तरीके से हमें गोल्डन ब्राउन आने तक अच्छे से पकाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो ये burger है बन के तैयार हो चुका है। तो आराम से इसे अब प्लेट में हम निकाल लेंगे। एक आदमी के लिए एक burger इनफ रहता है, इतना हैवी होता है और बहुत मज़ेदार होता है। तो यहाँ पे आप, मैंने जो एक्स्ट्रा और बना के रखे थे तो वो मैं बाद में यूज़ करूँगी। आप इसे फ्रिज में बना के रख सकते हैं, जब आपको मन हो निकाला और इसे फ्राई करके इंजॉय किया। तो इस तरीके से अब मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ कितना चीज़ी बन के तैयार हुआ है। अमेजिंग, ब्यूटीफुल। तो मोज़रेला चीज़ हमने यहाँ पे यूज़ की थी, आप क्यूब भी यूज़ कर सकते हैं, स्लाइस भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत मज़ेदार लगता है। तो ये रेसिपी हमारी Ulta pulta burger without bun बन के तैयार हो चुकी है। तो अब आप इसे रेनी सीज़न में खाएं या शाम की चाय के साथ ले, जिस टाइम आपका मन हो उस टाइम आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा और अपनी family एंड फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय।